हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त, ठीक है। तो टॉपिक हमारा हमेशा की तरह आज की रीडिंग में भी यही रहने वाला है कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त, ठीक है। और ये हम Tarot card reading करेंगे, देखेंगे हम Tarot कार्ड से कि आपके पर्सन अभी इस वक्त आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आपके पर्सन क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या कुछ उनकी थिंकिंग है, क्या कुछ उनकी एनर्जीज हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके साथ ही बता दूं कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, इस बात का ख्याल रखना है। और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। और हाँ, एक बात मैं और बता दूं, जितने भी निगेटिव पीपल्स हैं, जितने भी निगेटिव वाइब्रेशन डालते हैं, मुझे उनके ऊपर मतलब कि कुछ मुझे इफ़ेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि मैं कमेंट बॉक्स नहीं पढ़ती, ठीक है। कभी बाई चांस टाइम मिल गया तो मैं कमेंट बॉक्स रीड करती हूँ, ठीक है। जैसे कि आज मैंने पढ़ा, कमेंट में लिखा हुआ था कुछ ब्रेसलेट के बारे में, ठीक है, कि ब्रेसलेट ब्रेसलेट के बारे में कुछ अजीब सा लिखा हुआ था, ठीक है। आ, तो आ, देखो, उन लोगों को मैं बता दूँ जो लोग स्टोन की अहमियत नहीं जानते हैं, ठीक है, स्टोन की अहमियत नहीं जानते हो तो बकवास मत करो, ठीक है। बकवास अपने आप अपने अंदर रखो, बाहर निकालने की, अपनी फ्रस्ट्रेशन बाहर निकालने की कोशिश मत करो, ठीक है। अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालो, यहाँ नहीं मत निकालो, यहाँ नहीं निकालो, ठीक है। मुझे अच्छा नहीं लगता कि निगेटिव लोग आकर के और बीचिंग करते हैं यहाँ पे, ठीक है। सो उन लोगों से मैं प्रार्थना करती हूँ कि वो लोग आप दूर चले जाएं, ठीक है। मेरे जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं, मैं उनको हील करना चाहती हूँ, उनको चाहती हूँ कि वो पॉजिटिव रहें। और अगर कहते हैं ना कि समुद्र में अगर एक मछली सड़ जाए ना तो वो सारी मछलियों को सड़ा देता है, ठीक है। तो वही होता है कि वो सड़े हुए चीज़ को इससे अच्छा है कि निकाल के बाहर फेंक दो। तो आप लोग हैं जो लोग ऐसे कमेंट्स करें, अभी अभी वीडियो बंद करो, दूसरे वीडियो देखो, दूसरे के चैनल पे जाओ, मुझे ऐसे लोग नहीं चाहिए। और मैं ये एटीट्यूड में नहीं कह रही हूँ, मैं अपने लोगों की भलाई चाहती हूँ। मेरे अपने जो है मेरे व्यूअर्स हैं जो जो इतना ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं, जो मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, मैं उनको कहना चाहती हूँ, ठीक है। मैं ये कहना चाहती हूँ उनसे, वैसे लोग चले जाएं प्लीज़, मुझे आपकी बकवास नहीं सुननी है, ना ही मेरे व्यूअर्स को सुननी है, प्लीज़, ठीक है। I hope आप सब समझ गए होंगे। Okay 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 okay, relax. चलिए फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। Faith, very nice.
एक काम आप लोग बहुत ख़राब कर रहे हो, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, वीडियो को देखते तो ज़रूर हो बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपका दाल चावल घट जाएगा चैनल सब्सक्राइब कर लोगे तो। किसी के बारे में अच्छा नहीं सोच सकते तो खुद के साथ एक्सपेक्ट भी मत करना आप सब कि आपके साथ अच्छा होगा। ये मैं कोई श्राप वगैरह नहीं कर रही हूँ, ये दुनिया का रूल है, ये ईश्वर का रूल है, ठीक है। तो वही है, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। बॉटम ऑफ द डेक है। आपके जो पर्सन है सोच रहे हैं अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को जिस तरीके से इन्होंने छुपाया है, जिस तरीके से इन्होंने हाइड, ये हाइड करते आए हैं, ठीक है, जो इनकी फीलिंग्स है ना हाइड करने वाली, ये ये काफ़ी ज़्यादा एकदम ऊपर है एकदम से, ठीक है, ऊपर है एकदम फीलिंग्स इनकी। इनकी फीलिंग्स इस तरीके से है कि किसी तरीके से इनको लगता है ना कि जैसे कि मैं अपनी फीलिंग्स में, अपने इमोशंस में बता दूंगा, ठीक है, इनको ऐसा फील होता है कि मैं बता दूंगा, मैं मैं कर लूँगा, मैं मैनेज कर लूँगा, ठीक है, ऐसी एनर्जी है इनकी। यहाँ पे ये पर्सन अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस, अपनी एनर्जी को जो है ना मैनेज करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन मैनेज करना चाहते हैं, ये आपको अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को बताना चाहते हैं। ये पर्सन ऐसा सोचते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक। यहाँ पे अनबैलेंस्ड हो रहे हैं ये पर्सन, ठीक है, अनबैलेंस्ड यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन, ये पर्सन अपने आप को वहाँ पे नहीं रख पा रहे हैं जहाँ पे इनको रखना चाहिए। इनको हो रहा है क्या, इनसिक्योर फील हो रहा है, इनको इनसिक्योरिटी हो रही है कि पता नहीं हमारा फ्यूचर बन पाएगा नहीं बन पाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, नो आइडिया, पता नहीं क्या होगा। कार्ड्स ये मुझे बता रहे हैं, कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके पर्सन, आपके पर्सन आपको लेकर बहुत जो है ना एक दिल टूटा हुआ है इस पर्सन का। ये पर्सन सोच रहे हैं कि अपने जख्मों को कैसे भरा जाए, कैसे अपने दिल के जख्म को सही किया जाए, दर्द तकलीफ़ को कैसे सही किया जाए। ये पर्सन मुझे ये दिख रहा है कि करते हुए नज़र आ रहा है।
यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन चाहते हैं कुछ अच्छा हो, कुछ बेहतर हो, पूरे पैशनेट हैं ये आपके लिए, एकदम से पैशन इनका नज़र आ रहा है कि हाँ बंदा है बड़ा पैशनेट, कि हाँ मुझे करना है ना, बस करना है, उसके साथ जाना है ना तो जाना है, मुझे नहीं पता कि रिजल्ट क्या होगा क्या नहीं होगा, बट जाना है उसके साथ। ये पर्सन ऐसा सोच रहे हैं एक्शन लेने के बारे में, ठीक है, और ये एक्शन लेंगे भी, इनकी एनर्जी मुझे बता रही है एक्शन लेने वाली। और मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है ना, आपको लेकर के बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत जैसे होता है ना कि डर है इनके अंदर, डर लग रहा है इनको। डर किस बात का लग रहा है कि आपको खो जाने का, आपको ये किसी भी हालत में खोने की चाहत नहीं रखते हैं, एकदम से नहीं चाहते हैं, खोना बिल्कुल भी नहीं चाहते ये पर्सन। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपको बिल्कुल भी नहीं खोना चाहते हैं आपके पर्सन। ये पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे बैलेंस बनाना ही होगा, मुझे न्यू बिगनिंग करनी ही होगी अपने पर्सन के साथ, कुछ भी हो न्यू बिगनिंग करना है तो करना है, ठीक। सो ये मुझे नज़र आ रहा है। चलो और कार्ड्स देखते हैं क्या कार्ड्स हैं, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। देखते हैं। Okay, bottom of the deck देख लेते हैं। रिलीज का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक. आपके पर्सन को, आपके पर्सन सोच रहे हैं कि इनको हर एक चीज़, ठीक है, रिलीज करना होगा। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ आपके कार्ड्स में, आपके पर्सन कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। देखो पीछे की चीज़ें जो हुई हैं उसको ख़त्म करके आगे बढ़ना ही ज़रूरी होता है, तभी आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे। और आपके पर्सन को ये समझ में आ चुका है। ओपन आप खुल के बात करना चाहते हैं, खुल के अपनी चीज़ों को शेयर करना चाहते हैं। जो ये ये अपने आप को सेल में घुसा रहे थे ना, ये नहीं करना चाहते हैं इस तरीके से। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि नहीं करना चाहते हैं ये। मुझे ये पर्सन पूरी तरीके से दिख रहा है कि आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं एकदम से। ये पर्सन अपने आप को एक होता है ना कि कमिटमेंट देना, ठीक है, उसके बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन कमिटमेंट के बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं, सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करते हुए दिख रहे हैं ये पर्सन, हर एक चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं। धीरे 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 करके हर एक चीज़ जो है ना इनको समझ में आ जाएगी, ठीक यहाँ पे। और ये पर्सन इंतज़ार कर रहे हैं उसी दिन का, ठीक है, इंतज़ार में है ये पर्सन, खुश नहीं है पर्सन, दुखी है पर्सन, सोच रहे हैं आखिर ये दुख ये तकलीफ़ कब तक आखिर रहेगी, कब तक मैं इस तरीके से अपने आप को इग्नोर करूँगा, कब तक अपनी फीलिंग्स अपने इमोशंस को हाइड करता रहूँगा, कब तक आखिर मुझे निकलना होगा, मुझे जाना होगा, मुझे आगे बढ़ना होगा। ये पर्सन की फीलिंग्स हैं, ये पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे कुछ ना कुछ करके आगे बढ़ना होगा इस रिलेशनशिप में, मुझे अगर कुछ करना है, कुछ करना है तो मुझे यहाँ पे जाना ही होगा, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी ये दिख रही है। चलिए और कार्ड्स देखते हैं। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। एकदम से आपके पर्सन तो एकदम करीब आना चाहते हैं आपके, ये सोच रहे हैं आपके करीब आने की, आपसे बात करने की, एकदम से नई शुरुआत तो मुझे नज़र आ रही है इस पर्सन की कि नई शुरुआत इनकी ज़रूरी है, बट इस पर्सन को रास्ता भी तो दिखना चाहिए ना कि नई शुरुआत होगी तो होगी कैसे, रिलेशनशिप आगे बढ़ेगा तो बढ़ेगा कैसे, कोई गाइड करने के लिए भी तो चाहिए ना। बिना गाइडेंस के अपनी लाइफ में हर कोई सक्सेस नहीं कर पाता। लगभग 95% लोगों को गाइडेंस की ज़रूरत होती ही है। मैं तो 100% लोगों को कह सकती हूँ, क्योंकि बिना गाइडेंस के आगे बढ़ना बहुत मुश्किल होता है, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि ये दुनिया है, ठीक है, ये दुनिया है और ये जो चक्र है ना, चक्र काफ़ी ज़्यादा एक घुमाने वाला चक्र होता है, ठीक है, घूम जाने वाला। यहाँ की एनर्जी मुझे यही दिख रही है, घूम घूम जाने वाला, ठीक है। सो ये दिख रहा है मुझे, गोइंग विद द फ्लो एकदम से। ये पर्सन सोच रहे हैं कि क्या मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए इस रिलेशनशिप से, या फिर इस रिलेशनशिप में वर्क करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, अपनी पावर दिखानी चाहिए, या फिर अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए, क्या करना चाहिए मुझे, ये अपने दिल से पूछते हुए नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन को कभी-कभी लग रहा है कि जो चीज़ें चल रही है ना, जैसे वैसे छोड़ दिया जाए तो क्या ये बेहतर होगा, क्या ये सही हो पाएगा, इसमें अगर इसमें अगर हम न डालें जान तो क्या सही होगा हमारे साथ, हमारे सिचुएशंस के साथ सही होगा। ये पर्सन ये सोचते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप में स्टैंड लेना एक एक बड़ी बात होती है और ये पर्सन स्टैंड लेंगे, ठीक है, लेकिन अभी आपको वेट करना पड़ेगा। आपके पर्सन का अभी आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये पर्सन के ऊपर बहुत सारी बंदिशें हैं, बहुत सारी, जो कि आपको पार करनी होगी, ठीक है, तब जाके आपको सक्सेस मिलेगा, वरना सक्सेस हर किसी के बस की बात नहीं होती, वो भी लव लाइफ में, ठीक। तो ये पर्सन सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि हाँ मुझे आगे बढ़ना है, मुझे न्यू बिगनिंग करनी है, ठीक है। चलो करते हैं अब रीडिंग को ख़त्म। ओके, जिनको मुझसे personal reading लेनी है, जिनके साथ रीडिंग रेजोनेट की है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ रहेंगी। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते उनको मैं कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि समझदार को इशारा काफ़ी है। सो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में, बाय बाय।